अंतरास्टी इस्तर के बोरिवली स्केटिंग रिंग, बॉक्सिंग और बास्केट बॉल स्पोर्ट कॉम्प्लेस का उत्खातन भव्यरूप से संपन हुआ बोरिवली के विधायक सुनराने और मुंबई भाज्यपा जक्स हुआ विधायक आचिस जलार के द्वारब बोरिवली अंतरास्टी इस्तर के बोरिवली स्केटिंग रिंग, बॉक्सिंग और बास्केट बॉल स्पोर्ट्स का उत्गाटन पावन धाम के पास माहवी नगर कांदेवली पच्ची में भव्यरूप से संपन हुआ विधायक आचिस जलार मुक्य अतिती के रूप में इसाउसर पर उपस्तित रहे। करने के अवसर पर उपस्तित रहें। देखिए मुंबे के बोरिवली से हमारी यहाँ ख़बर। करने के अवसर पर उपस्तित रहें। पर उपस्तित रहें। झाल झाल जाल ये नमबर के पीछे मैं कभी नहीं दोड़ा हूँ ना कभी दोड़ूंगा लेकिन लोगों ने और हमारे बारतिया जमता बार्टी के कारे करता हुने पर हमारे नेताओं ने जिस विश्वास से मुझे बोरियुली बेजा था उस विश्वास को और परामानिकता से काम करने के पश्चर्च जो आपके सभी के सामने लगातार पिछले तीन वर्शों से मैंने जो काम किये वो रखे और आप लोगों ने जिस तरह से बोरियूली करों ने जिस तरह से सभी कारेक्रमों को सराहा उलेकनी है जो काम हमारी सभी के टीम ने मिलके किये और आज बोरियूली में मुझे आनंद होता है कि पहला अंतर राश्टिय दर्जा का स्केटिंग रिंग इन्हें सही माइने में तो य काम करने वाले और इस देश को आधुनिकता के माध्यम से आधुनिक भारत बनाने वाले आधरनिया प्रदान मंत्री श्री नरिंदर मोदी जी की कलपकता को हम वास्ताविकता में उतारने का काम हम सभी लोग करते हैं और मुझे लगता है कि आज का ये दुरुष्य आप सभी अभी स्केटिंग के लिए फिलाल तो कोई चार्ज नहीं है लेकिन इसको सीकने के लिए अलग-अलग स्केटिंग्स होती है जैसे इन-लाइन स्केटिंग्स होती है और इसके लिए अलग-अलग ट्रेनर्स रखे जाएंगे और ट्रेनर्स के माध्यम से उनको शिक्षा दी ज है मैं मानता हूँ कि आने वाले समय में बूरियूली यह स्पोर्ट का खिलाडियों का एक नगर बनेगा जमेरा विश्वर्ट को लेकर आपनों कहा है राइफल क्लब का उद्गाटन सन्माननिया देवेंद्र जी जो हमारी उपमुक्यमंत्री बारतिय जनता पाड़ी के निता है उनके हाथों से करना है इसके लिए 26 जनवरी तारीक मैंने तई की है प्रजासत्ताक दिन की या फिर उसके आगे पीछे दो-चार दिनों में राइफल क्लब का उद्गाटन बोरिली में पहला बहुती सुन्दर राइफल क्लब जैसे हम जानते है कि राइफल शूटिंग के माध्यम से अपनी नेमबाज अंजली भागवत पूरे देश से लेके विज़ेश तक पहुंची थी अपने राइफल शूटिंग के माध्यम से लोग आगे बढ़ते हैं स्पोर्स का एक नया नजरिया नया दर्या हम देखते हैं और राइफल शूटिंग क्लब और कि अपने नेका इसको बनाने में मुझे एक साल लगा राइफल शूटिंग क्लब बनाने में करीबन 6-8 महने लगे हैं जिसके बाहर का जो गाल्डन है उसको अभी बनाने में और एको महना लगी गा है मैंने मान अगर पालिका के आयुपता, सन्माननेश्ची, इकबाल सिया जो गाल्डन है जो गोड़े अबस्टेकल्स पार करके जाते है उसका इसके लिए घुर सवारी बोरियूली में हो बच्चों के लिए इसका मेरा प्रयास है और मेरा विश्वास है कि मान अगर पालिका के काईदे कानून में होर्स रेटिंग के लिए जगा नहीं थी लेकिन बोरियूली के मैदानों को धेखते हुए एक मैदान बोरियूली में नए रूप से घुड़सवारी के लिए बच्चों के लिए हम बनाने वाले और आप सबको उसका नहीं हो करें सर्माननिया उपक्यमंत्री देवेंद्र जी इन्होंने चंद दिनों पहले जो भुष्टा की थी जिसमें विरार से लेके वर्सोवा से लेके विरार के समुद्रमारगी रास्ते का उलेक है उसी के साथ साथ ठाने कोस्तल रोड का उलेक है उसी के साथ साथ बहुत सारे रास ये जो ब्रिज बनने का लक्ष हमारे सन्वाननिय सांसत श्री गोपल छिटी जी ने भी रखा था जो बोरियूली में रहते हैं उनको गुराई में जाना गुराई गाउं में रहते हैं मनुरी गाउं में रहते हैं जहां पर अस्पताल की भी सुवीदा नहीं है अगर ब्रिज बने तो अस्पताल होगा ब्रिज बने तो पानी की समस्या दूर होगी ब्रिज बने तो नागरी को को सहेद और आरुग्य के लिए अस्पताल का निर्मान होगा और इस सब के लिए ब्रिज की आवशक्ता है ऐसा मैं नहीं तो हजारों लाखों लोग मानते है और यहां से जो आदान प्रदान विवार की चीजे है वो होगी एकनोमी बढ़ेगी परियाटन बढ़ेगा और गोराई मनोरी में रहने वाले लोगों को भी आरुग्य की सेवा स सुवीदा मिलेगी अच्छे स्पूलों में आना जाना होगा अधिवासी हिलागा है बहुत सारे अधिवासी पाड़े है चोटे-चोटे बच्चियों और बच्चियों का शिक्षा के माध्यम से बहुत सारा लगा है और आज अधुनिकता से हम आगे बढ़ रहे हैं आप दरस्ता पार होता है आज अगर आपको गोराई गाउ जाना है या फिर गोराई गाउ या मनोरी में किसी नाधरीक की कुछ कारण से धुर्गणा दरस्ता होते है या विमार गिरते है तो यहां से अबूलन जाने के लिए 36 km लगते हैं और इसके लिए मेरा मानना है बहुत सा अभीदा भी होगी वोट मेंसे भी परेटक जाएंगे आने वाला समय या अधुनिकता के माध्यम से एक अधुनिक भारत इस भारत के निर्माण के लिए अधर निये प्रदानमंत्री शी नरिंद्र मुदी जी काम करते हैं उनी के साथ साथ कंदे से कंदा मिलाते हुए हम सब क आरेगरता यह अधुनिक भारत की नीव रखने का काम हम सब मिलके करें और एक अधुनिक भारत का निर्माण करें इसी तरह